तो दोस्तो ये है साहरनपूर का जिला होस्पिटल, जिला स्पताल, अब यहां क्यों खड़ा हूँ मैं आपको बताते हैं, तो दोस्तो यहां एक बहतरीन कॉंसेप्ट वाली रसोई चल रही है, जहां आपको मिलता है भर पेट खाना और सिर्फ 10 रुपे में, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ, आपको दिखा देता हूँ, चलो मेरे साथ, दोस्तो बिलुकुल अलग तरह का कॉंसेप्ट आज आपको दिखाने वाला हूँ, बहुत ही बढ़िया और अलग कॉंसेप्ट है, यह है दोस्तो हमारे सामने, HTC रसोई on wheels, यह क्या कॉंसेप्ट है, क्या यह अपना food enjoy करते हैं, नमस्कार तो मेरे साथ है भाई साब आपका नाम, मेरे नाम हरीज चाबड़ा, हरीज चाबड़ा, हरीज चाबड़ा जी चलती फिरती रसोई के बारे में आप बताईए, हमारी, और इसको हम दसरवे की थाली देते हैं, बीज में तीन रोटी, चाबड़, दाल, सबजी, सलाग और मिठा, बहुत बढ़िया पॉंसेप्ट है, लोगों की सेवा की जा रही है, और यह लंगर होता है कि कोई अपने बड़े का बच्चे का कराता है, कोई जिसके कोई किसी याद में कराता है, तो इस अब लंगर चलता है, लोग जुडते हैं, काफी लोग जुड़ चुके हैं, और आके होर जुड रहे हैं, चलो मैं भी जुड़ूँगा आपके साथ, बिल्कुल वेलकूम आपका बहुत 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 बड़ा अच्छा कॉन तो यहाँ पर ये खान दिया जा रहा है, यहाँ पर ये मैन्यू दिखा देता हूँ, ये दाले बेहन जीजान, ये दाले और अलू सोया पीन, अदर चावल भी है, सैलेड है हमारी, मिष्ठान भी है, और दोस्तों दस रुपाद कर रहे हैं, जी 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 और सिर्फ ये थाली दोस्तों मैं बता देता हूँ 10 रुपे में है वोगी इसलिए है कि जैसे लोगों को ये ना लगे कि हम एक तो कदर करें और उन्हें ये ना लगे कि हम ऐसे खा रहे हैं क्योंकि खाने की कदर होनी चाहिए और बहुत अच्छा सेटप है सारी किचन का अब इदर दिखा देता हूँ हालकि थोड़ा इदर रोशनी कम है यहाँ पे बैंचेज लगाई गई है ये और यहाँ पे लोग खड़े होके ये खाना इंजोए करते हैं तो बहुत बढ़िया कॉंसेप्ट है तो ये देखो भई थाली यहाँ पे लगा कि पीछे सा आ रही है और लोगों को सर्व की जा रही है और साथ-साथ यहाँ पे मीठा भी दिया जा रहा है और ये देखो भई ये बाता रहे है कि एक साल हो गया चलते वे बहुत बढ़िया 27 दिसंबर बिल्कुल एक साल से उपर ही हो गया जी जी कि लाटं बाटं कि याद समयवा